मैं आज आपको tata nexon की रिव्यू देने जा रहा हूँ। ये tata nexon का 1600 सीसी डीजल इंजन है, जिसको हमने परचेस किया था अप्रैल 2018 में। सो ऑलमोस्ट 18 मंथ्स हो गए हैं और गाड़ी हमारी चल चुकी है 13,500 किलोमीटर्स के करीब, 5 किलोमीटर्स कम है अभी। सो जब हमने परचेस करने की सोची थी तो हमारे पास basically we were going for sedan. तो हमने होंडा सिटी देखी थी, हमने देखा था i20 Verna, sorry Hyundai Verna. तो we were already having i10। तो बात फिर इस पे आ गई कि भाई अभी हम लेंगे सेडान। फिर अल्टीमेटली एक suv थी और कॉम्पैक्ट suv में और अच्छी बात है क्योंकि अपने शहरों में ज़्यादा पार्किंग वार्किंग की दिक्कत है और रोड भी खस्ता हाल है। तो we decided that instead of going to sedan then going to SUV, we should jump directly to an SUV. So हमने ये SUV खरीद ली। तो SUV खरीदते वक्त हमारे पास तीन ऑप्शन थे। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो फोर्ड इको स्पोर्ट था और सेकंड tata nexon और थर्ड थी विटारा ब्रेजा। ब्रेजा इसलिए थी क्योंकि घर वाले बोल रहे थे कि मैं मारुति भी देखने हो। तो मारुति जब देखी हमने ब्रेजा तो कोई स्पेस नहीं था उसमें बेसिकली। तो से इंजन भी 1.2 लीटर, तो 1.2 लीटर तो ऑलरेडी हम चला रहे थे, तो there was no point in buying 1.2 litre again. और गाड़ी आपकी बड़ी हो और उसमें पावर नहीं हो तो क्या मतलब। फिर हमने देखा फोर्ड इको स्पोर्ट, और फोर्ड इको स्पोर्ट और tata nexon बिल्कुल ही मुझे बराबर लग रहे थे क्योंकि दोनों की यूएसपी एक तरह की थी, बोथ are very strong. और इसमें जो मुझे बेहतर लगा कि इसमें फीचर्स ज़्यादा थे, बहुत सारे फीचर्स थे जो फोर्ड इको स्पोर्ट में नहीं थे। कई फीचर उन्होंने उस वक्त निकाल भी दिए थे, जैसे डोर ऑटोमेटिक क्लोज होने वाला फीचर नहीं था। और कुछ हमने रिव्यू पढ़ा इस पे फेसबुक वगैरह पे, तो उनका टायर बस्ट का प्रॉब्लम काफ़ी दिख रहा था। तो फिर we went for the latest technology, Jaguar Land Rover brought into India by an Indian company. और 18 मंथ्स में हमने कम ही चलाई है गाड़ी, ज़्यादा नहीं चली है, सिंगल हैंडेड चली है। और देखा जाए तो जो प्रमुख चीज़ें होती हैं जैसे माइलेज ये मुझे शहर में, we live in a tier 2 city, basically a town, तो यहाँ पे मुझे माइलेज इसका 20 के ऊपर ही मिलता है ऑल the time, 21 something, इसमें ज़्यादा ही दिखाता है। तो अगर 1-2 किलोमीटर का अपन मान के चले कि डिफरेंस है तो भी ये माइलेज अच्छा देती है। तो ये देखिए अभी इस पे 21.8 का माइलेज आ रहा है। And of late I have not gone to any highway, बहुत समय हो गया हाईवे पे गए हुए, तो जो शहर में चल रहा है वही है। तो अपन मान के चल सकते हैं कि ऑलमोस्ट ये 20 के ऊपर ही दे रही है। और हाईवे पे जब मैं गया हूँ, दो बार हम लोग, एक बार हम लोग मुंबई गए हैं इस गाड़ी से, तो ये 26 का माइलेज इसमें दिखा रहा था एंड I believe कि 23 to 24 के करीब माइलेज थी इसमें, which is pretty solid mileage. और मैक्सिमम टाइम्स मैं शहर में चलाता हूँ तो सिटी मोड में चलाता हूँ, और हाईवे पे जाते हैं हम तो एक स्टेबिलिटी आने के बाद इको मोड पे चलाते हैं। और कभी तेज चलाने की इच्छा हुई तो स्पोर्ट मोड में भी चलती है गाड़ी, लेकिन स्पोर्ट मोड पे मैं कम ही चलाता हूँ क्योंकि रिस्पॉन्स कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है, ऐसा लगता है कि जादुई शक्ति आ गई है गाड़ी में। तो एक बार हमें जाना था उदयपुर, सो नॉर्मली यहाँ से हमें उदयपुर जाने में 3.5 आवर्स लगते हैं नॉर्मली, और that day I went in sport mode, so हम 2 आवर्स में we were right in the heart of the city in Udaipur, all in sports mode. और सबसे अच्छी बात यह है कि अभी मैंने आपको वहां पे ब्रेक मार के भी दिखाया, जो गाड़ी स्पीड में रहती है, मान लो आप 120 पे हो और almost all of a sudden आपको ब्रेक मारने की जरूरत है, तो बिल्कुल भी गाड़ी हिलती नहीं है, कुछ नहीं होता है। गाड़ी आपने ब्रेक लगाया नहीं कि विद इन 3 to 4 seconds गाड़ी आपकी खड़ी हो जाती है। तो इससे कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होता है कि भाई मैं इसको फास्ट भी चला सकता हूँ और तेज ब्रेक भी लगा सकता हूँ। फिर भी मैं बहुत ज़्यादा तेज नहीं चलाता क्योंकि हमारे दो छोटे बच्चे हैं जो पीछे बैठते हैं और they do not stand the seat belt. 2 minute भी उनको सीट बेल्ट में बेचैनी हो जाती है, इसलिए। और हमारे अगर आपने प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो we keep on going various places जहाँ पे हमारी गाड़ी में बहुत सारे ख़राब रोड भी है, जो हाईवे के अलावा जो रोड है, स्टेट हाईवे के अलावा वो ख़राब है, तो उसमें बिल्कुल भी गड्ढे वड्ढे का पता नहीं चलता है। और हम जो मुंबई गए थे मुंबई जाने वक्त भी हमारे पास कई बार ऐसे मौके आए जहाँ पे मेरी पुरानी अगर गाड़ी होती i10 तो उसमें पीछे सीट वाले जंप कर रहे होते थे, लेकिन इस गाड़ी में ऐसा बिल्कुल भी एक बार भी इंसिडेंट नहीं हुआ। पीछे वाले सीट वाले आराम से बैठे रहे और एक बार भी उनको सीट से ऊपर नहीं उठे। और इसमें एक और अच्छी बात है कि पावर ज़्यादा है, तो जो जिस स्पीड पे मैं आराम से चलाता था, जिस ईज ऑफ माइंड पे, और मेरी गाड़ी 70 पे चलती थी, और वहीं उसी रोड पे ये गाड़ी 90 पे चलती है। और अगर जिस रोड पे मैं 90 पे चलाता था वो ऑटोमेटिक ये 110 पे चलती है। और हमारे साइड में पिलियन जो हमारे बैठे रहते हैं उनको भी पता नहीं चलता कि गाड़ी बहुत तेज़ चल रही है, तो बहुत शांति रहती है, ऐसा कोई परेशानी नहीं होती कि अरे बहुत तेज़ चला रहे हो आप, थोड़ा स्लो करो, नथिंग डूइंग, मज़े में चलता है। और अब मैं आपको बताऊं कि मुझे प्रॉब्लम क्या क्या आई। तो इनिशियली प्रॉब्लम ये आई थी कि हमारा यहाँ पे जो वेंट होता है जिससे बाहर की हवा अंदर आती है, मैं दिखाता हूँ गाड़ी रोक के आपको, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो हमारा वेंट है, ये वेंट अभी बंद है, ये खुला था। तो इसके खुले होने के कारण जब भी हमारी गाड़ी थोड़ी हाईवे पे जाती थी तो गर्म हवा अंदर आती थी, गर्म हवा आती थी, हमें पता ही नहीं चलता था यार ये क्या हो रहा है। 3/4 पहनो तो लगता था बिल्कुल पाँव जल रहे हैं। और शुरू में ही कुछ दिनों बाद जो ये ग्लासेस हैं इससे आवाज आने लगी थी। तो एक फर्स्ट सर्विसिंग में मैंने उसको बताया कि भाई ये क्या हो रहा है, लेकिन जो भी वहाँ पे सर्विस देने वाले थे वो उसको एड्रेस नहीं कर पाए। फिर मैंने डायरेक्ट मैसेज किया tata मोटर्स को, they came over to my house, they picked up the vehicle और घर ऑफिस ले, मतलब अपने सर्विस सेंटर ले जाने के बाद एक घंटे बाद ही उनका फोन आ गया कि sir we have resolved the issue. उन्होंने इसको खोल के फिर वापस टाइट कर दिया और ये बेसिकली जो हमारा ओपन था वेंट बाहर से उसको बंद कर दिया। फिर मुझे बोला कि sir let's go for a drive. हमने ड्राइव किया, गर्म हवा नहीं आई। फिर उन्होंने बोला कि भाई आप चला के जाना, मान लो आपको लग रहा है कि अभी भी रिजॉल्व नहीं हुआ है तो आप लेके जाना, और कहीं भी इशू हो तो मेरे पास वापस बता देना, या तो आप बता देना या मैं आ जाऊंगा, जैसे भी आप आ जाओ मैं आ जाऊँ, लेकिन कभी ये इशू रिपीट नहीं हुई। अब कमिंग टू the AC, एसी आप देख सकते हैं, अभी अक्टूबर का मौसम है, अभी इतना ज़्यादा ठंड है ना गर्मी है। अभी फैन स्पीड हमारा 1 पे है और 26 डिग्री टेम्परेचर है, लेकिन बिल्कुल भी प्लेजेंट एटमॉस्फेयर बना हुआ है। बहुत ही बेयरली ऐसा हुआ है कि मैंने एसी को 22 के नीचे लेके गया हूँ, क्योंकि इसकी कूलिंग इतनी इफेक्टिव है, इतनी फास्ट है कि आपको बस चिलिंग एक्सपीरियंस हो जाता है। So I am cool to you get cold. और इसका सॉफ्टवेयर भी काफ़ी इन्होंने अपडेट कर दिया। जैसे ही सेकंड सर्विसिंग में गए हम तो इन्होंने सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया। जो रिवर्स पार्किंग कैमरा था वो शुरू में रात में बहुत इफेक्टिव नहीं था, लेकिन अब ये काफ़ी इफेक्टिव है। मैं आपको दिखाता हूँ कि पीछे कितना क्लियर अभी भी दिख रहा है। यहाँ आप देखेंगे तो देख सकते हैं, ये एडवाइस भी दे रहा है vehicle speed too high, drive safely. और ये खुद भी बताता है, जैसे गाड़ी की सर्विसिंग अगर ड्यू हो जाती है, अभी अपनी गाड़ी चल चुकी है 14,000 किलोमीटर्स के करीब, जस्ट यहाँ से देखते हैं, हाँ 14,000 किलोमीटर्स, 13,500 किलोमीटर। जैसे ही ये 15,000 किलोमीटर्स होगी, every time I would start the vehicle it will tell me that servicing is due. So ये सब बहुत अच्छे फीचर्स हैं गाड़ी में। और अभी हम इको मोड में ही चल रहे हैं। बाकी आप जैसा देख सकते हैं गूगल मैप्स वगैरह इसमें एंड्रॉयड ऑटो वाला कनेक्ट नहीं किया हुआ है, क्योंकि basically we live in a small town और इसकी रिक्वायरमेंट होती नहीं है। दूसरी बात जो नॉर्मली रिव्यू आती है कि इसका इंजन की नॉइज़ बहुत आती है। स्पीड अभी अगर देखें तो कम ही है, 30 की स्पीड है, एज सच कोई नॉइज़ नहीं आ रही है। हम चल भी रहे हैं इको मोड में। अगर मैं इसका मोड चेंज करता हूँ,
City Drive mode is activated. Activated.
अब इसमें से थोड़ी सी नॉइज़ की लेवल खोल दिया है और गाड़ी को डाल दिया है स्पोर्ट मोड पे और थोड़ी सी स्पीड बढ़ाई है, अभी 40 के अराउंड है, तो एज सच कोई खास नॉइज़ नहीं आ रहा है। और नॉर्मली मैं जब इतनी अच्छी एसी है तो खिड़की चढ़ा कर ही चलता है अपन। और जैसे ही मैं इसके म्यूज़िक सिस्टम बजाता हूँ तो आपको मालूम ही है कि इसमें बहुत ही अच्छा म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है, तो there is no point कि आपको किसी प्रकार का नॉइस सुनाई पड़े।
और बहुत ही रिलैक्सिंग है। मैंने कई रिव्यूज़ में पढ़ा है कि इसका क्लच हार्ड है और या स्टीयरिंग नहीं, स्टीयरिंग नहीं, बेसिकली क्लच हार्ड है। तो मुझे कभी ऐसा फील नहीं हुआ कि मैं बहुत भारी गाड़ी चला रहा हूँ। बिल्कुल जैसे i10 चलाता था वैसे ही हल्का ही चलता है ये भी। हाँ, इसके ए पिलर्स का प्रॉब्लम है। ये ए पिलर्स थोड़े से रोबस्ट हैं, चौड़े हैं, तो कई बार ट्रैफिक में मुझे ऐसा लगता है अचानक ही कोई गाड़ी बाइक सामने आ गई। बाइक वाले होते भी बहुत स्मार्ट है, तो अचानक से सामने आ गए ऐसा लगता है मुझे। बाकी इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये रिवर्स पार्किंग कैमरा से पार्किंग, मैंने गाड़ी ऐसी ऐसी जगह पार्क की है कि लोग भी देखने लग जाते हैं। वैसे भी आई कैचिंग कार है और कहीं भी मैंने गाड़ी खड़ी कर दी है जहाँ पे बहुत कम जगह है, गाड़ी घुसाने की जगह नहीं है, या फिर बिल्कुल टिल्ट है ऐसे, और मैंने उसमें गाड़ी रिवर्स करके लगा ली है। तो रिवर्स पार्किंग कैमरा से बहुत ही आसान हो गई है पार्किंग मेरे लिए। पहले मैं बहुत अच्छे पार्किंग नहीं करता था वैसे, लेकिन अब बिल्कुल कोई इशू नहीं है। अब मैं कुछ आपको इसके फीचर्स के बारे में बताता हूँ। हम थोड़ा सा बाहर आ गए हैं, बाहर वाले रोड पे, तो अभी स्पीड ठीक ठाक चल रही है, 80 की स्पीड में गाड़ी चल रही है। तो इसमें आप इस तरफ देखें तो यहाँ पे हमारे पास जगह है जहाँ पे हम ये रख सकते हैं अपना सनग्लासेस वगैरह, सो इजी टू एक्सेस। ये जो लाइट है, ये लाइट बहुत ही बढ़िया लाइट है, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। और रात में जब ये जलती है तो बिल्कुल सिल्वर टाइप का माहौल हो जाता है गाड़ी के अंदर, एम्बिएंट। ये हमारा सिंगल टच है, जैसे इसको अपन टच करेंगे तो ये खिड़कियाँ और दोनों मिरर्स बंद हो जाते हैं। जब भीड़ भाड़ वाली जगह पे हो तो इसको बंद करके सेफली अपन रख सकते हैं, और उसी टच से ये खुल भी जाता है। सो काफ़ी अच्छा है, आपको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होना पड़ता। मैंने इसमें एक छोटी सी मिरर लगवाई है जिससे कि अपना जो ब्लाइंड स्पॉट होता है गाड़ी में, जो गाड़ियाँ बिल्कुल पास से गुजरती हैं बाइक्स, तो वो इससे मिस नहीं होती। You don't get surprised. Fit and finish की बात करें तो फिट एंड फिनिश बताया था लोगों ने कि बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं कि बिल्कुल इंटीरियर बहुत ही अच्छा है, अप मार्केट है। और एक बार ऐसा ज़रूर हुआ था, मेरी उंगली हल्की सी इसके बीच में आ गई थी, तो this was the first time I felt कि यहाँ पे कुछ इशू हुआ है। अभी भी देखिए टेम्परेचर हमारा 26 ही है, फैन स्पीड 1 है, लेकिन काफ़ी ठंडी हो गई है गाड़ी और अंदर काफ़ी ठंडक महसूस हो रही है। और एक साल में बिल्कुल भी गाड़ी पुरानी नहीं हुई है, बिल्कुल भी वेल अच्छी, बहुत मेंटेन नहीं है, ठीक मेंटेन किया मैंने, ज़्यादा चलाई नहीं है, लेकिन बिल्कुल शाइन वाइन सब बरकरार है गाड़ी का। अब मैं आपको गाड़ी के बाहर की चीज़ें दिखाऊंगा कि हाउस it चारों तरफ से। देखिए ये काफ़ी ऊंचा बम्प था, जब हमारे पास छोटी गाड़ी थी तो ऐसे बम्प्स पे बहुत स्लो करना पड़ता था। अब मैं आपको थोड़ा एक्सेसरीज वगैरह दिखाता हूँ कि मैंने क्या क्या लिया है। बहुत ज़्यादा फ्लैशी चीज़ें नहीं ली है मैंने। एग्जैक्ट मॉडल है अपना। ये सीट कवर लगवाया था जो कि वहीं पे आया था, कंपनी वालों ने दिया था। इसके साथ वो पीछे मड फ्लैप और ये इसके साथ ये मैंने बाहर से लगवाया क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है इसके साथ। It last really long. ये आवाज़ सुनिए आप, it's a very reassuring sound कि गाड़ी आपकी कितनी मजबूत है। और अब हम पीछे की ओर आते हैं। ये देखिएगा अभी ये लाइट जल गई और आगे भी लाइट आ जाती है, इससे it stays on for a minute. ये हमारा बूट स्पेस है, काफ़ी अच्छा स्पेस है। लेकिन समहाउ यहाँ पे दो इशू हैं मुझे जो tata के साथ रही हैं कि एक तो उन्होंने इस गाड़ी के साथ यहाँ पे जो ब्लैक कलर का आता है वो नहीं दिया, और सेकंड एक वियर्ड थिंग जो मुझे लगी वो थी, आप देखिए यहाँ पे कितनी चीज़ें हैं, tata मोटर सर्विस ये नंबर है, तो this can be placed somewhere behind also, side में। ये दुनिया जहान की चीज़ें हैं। यहाँ पे भी कुछ था हट गया है, Q assistant final okay, M point dynamic functional test okay, these are not required for the customer. जब तक फैक्ट्री में थी तब तक इसका रिक्वायरमेंट होगी, जब तक गेट पे आई है तब तक। So we can get rid of these things. तो जैसे मैं इस गाड़ी को लॉक करूँगा आप देखिए तो खुद ब खुद मुड़ जाते हैं। तो it's also a very good thing. आप पीछे भी कार में देख सकते हो, वो अभी तक खुला है, उस तरफ भी एक कार खड़ी है वो भी अभी तक खुली है, तो अपना डैमेज नहीं होगा। और बाकी इसको खोल के जाना दिखाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि I am not a technical guy, I don't understand these things. जो भी इसके अंदर है, I totally enjoy the driving and I am very very satisfied customer of Tata. ये थी हमारी रिव्यू।